हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको जावा में लीप ईयर का प्रोग्राम बनाकर दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं लीप ईयर होता क्या है। हर लीप ईयर में 366 डेज होते हैं और एक सामान्य ईयर में 365 डेज होते हैं। तो चलिए हम अपना कोड लिखते हैं। सबसे पहले क्लास बनाएंगे जिसका नाम मैं लीप ईयर रखूँगा। अब मैं इसको एक लोकल मेथड की सहायता से बनाऊंगा। उस लोकल मेथड का नाम मैं लीप रखूँगा। इसका रिटर्न टाइप वाइड है, इट मीन्स नथिंग। अब हम एक लोकल वेरिएबल बनाएंगे वाई, जो इंटीजर टाइप का है, और उसमें हम 2024 स्टोर कर देंगे। इसको हम else if else condition conditional statement की सहायता से बनाएंगे, जिसमें मैं उस वाई वेरिएबल को 400 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर ज़ीरो आए और उसको 100 से डिवाइड करने पर जब रिमाइंडर ज़ीरो आए तब ये कंडीशन एग्जीक्यूट होगी। और इसके पश्चात सेकंड कंडीशन है, जब y को 100 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर ज़ीरो ना आए और y को 4 से डिवाइड करने पर जब रिमाइंडर ज़ीरो आए तब इफ़ वाली कंडीशन एग्जीक्यूट होगी। इसमें हम स्टेटमेंट लिखेंगे दिस इज़ लीप ईयर. और उसको लिखने के बाद उसको प्रिंट करा लेंगे। अब हम एल्स कंडीशन लिखेंगे जिसमें एक स्टेटमेंट लिखेंगे this is not leap year. अच्छा, आप लोग बताइए जो सिस्टम के बाद डॉट आउट लिखा है ये किस क्लास का है। कमेंट करके अपना आंसर ज़रूर दीजिए। अब हम मेन मेथड बनाएंगे और मेन मेथड में स्ट्रिंग नाम का आर्ग्यूमेंट देंगे उसको। उस मेन मेथड में सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे उस क्लास का जिसका नाम मैं लीप वाई रखूँगा, और उस लीप वाई को हम कॉल कर लेंगे। ऑब्जेक्ट की सहायता से अपने लोकल मेथड को कॉल कर लेंगे और एग्जीक्यूट कराएंगे। So first of all save it.
Open C M D. हम कलर कोड के लिए कलर ए लिख सकते हैं। डी ड्राइव ओपन कर लो, कर लेंगे, जिसमें आपने सेव किया है वो लोकेशन ओपन कर लेंगे। कंपाइलर की हेल्प से इसे कंपाइल कर लेंगे। कंपाइलर का नाम जावा सी है और हमारे क्लास का नाम है लीप ईयर डॉट जावा। इसमें दो एरर दिख रहा है, ये एरर है, हमने इसे क्लोज नहीं किया था एल्स ब्लॉक में। So close it and then run. हमारा कोड सक्सेसफुली रन कर गया है। अब एग्जीक्यूट कराने के लिए लिखना होगा Java leap year. So our code is executed. अब हम y की वैल्यू चेंज करके देखते हैं, 2023 कर देंगे। अब इसे एग्जीक्यूट कराएंगे, first of compile then execute. So लिख के आ रहा this is not leap year. हमारा कोड सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया है। So thank you very much for watching this video.